अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एक हीरा ग्रुप की मेंबर और आज का जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि ये जो कौम के नाम पे, कौम के रहबर बनने वाले लोगों से मैं कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ। जैसे इससे पहले भी हमने एक वीडियोस के ज़रिए हमारी कई बहनों ने, हमारे कई बुज़ुर्गों ने उनसे गुहार लगाई। मिस्टर असदुद्दीन OWASI साहब बैरिस्टर जो है, मिस्टर अकबरुद्दीन OWASI साहब को इस बहन ने कुछ सवाल पूछे थे और कुछ जवाब मांगे थे। मुसलमान कौम के रहबर बनने वाले MIM पार्टी के लीडरों ने आज तक सामने नहीं आए। कई लाखों लोग परेशान हैं, पंद्रह से बीस लाख परेशान हैं और एक हमारी बहन जो छः महीने से जेल, एक जेल से दूसरी जेल घूम रहे, बिना कोई कसूर के, बिना कोई सबूत के। आज तक चौदह एजेंसियों में से कोई एक की तरफ से कहीं कुछ मिला नहीं। उसके बावजूद उन लोग का एक लीडर है जो बैठ बैठ के चिल्ला चिल्ला के आजकल तो कुछ ज़्यादा ही एक एक दिन में दो दो बार आके और लाइव वीडियो बना के बहुत चिल्ला रहा है। कुछ मिल नहीं रहा है तो बस सिर्फ एफआईआर कराओ, एफआईआर कराओ, एफआईआर कराओ। अरे भाई, एफआईआर करने से क्या फ़ायदा हो रहा है? छः महीने से क्या मिला किसी को आपके हिसाब से? और आप बोल रहे हो और आगे छः महीना आ रहेगा। अस्तगफिरुल्लाह, आप मुसलमान हैं, किस नाम के मुसलमान हैं आप? आपको पता है अगले पल में क्या होने वाला है? सिवाय अल्लाह के किसी के हाथ में नहीं है, ना ही किसी को कोई हक है बोलने का कि अगले पल में क्या हो सकता है। आप किस बात के मुसलमान हो? आप मज़ा ले लेके खुशी खुशी बोल रहे हैं कि अब ये घूमेगी, यहाँ जाएगी, वहाँ जाएगी। आप ईमान वाले हो अपने आप को बोलते हैं। पंद्रह से बीस लाख मुसलमानों में से क्या किसी एक की दुआ नहीं कबूल होगी? और पल में हर कुछ चीज़ पलट सकती है। कुन फयकून की देरी होती है हमारे इस्लाम में। अल्लाह चाहे तो कुछ भी हो सकता है। तो आप इतनी बड़ी बात कर रहे हैं, मज़ा ले रहे हैं आप, और एफआईआर कराओ और एफआईआर करो। अब जब आपके हिसाब से और अगले छः महीने जाएंगे, आप बता रहे, ये तो हमें भी पता है इंशाल्लाह कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन अंदाजे से आप बोल रहे हैं और आगे और सब जगहों पे आप करो बोल रहे हैं, तो क्या आपको ज़िंदगी भर उनको जेल में रख के ये पंद्रह से बीस लाख मुसलमान जिसमें कंप्लेनर भी है और सब्र किए वाले लोगों को सताना है? क्योंकि ऑब्वियसली जब तक केस सॉर्ट आउट नहीं होगा कंप्लेनरों को भी तो पैसा नहीं मिलेगा। तो आप उनको भी टारगेट कर रहे हैं, हमको भी कर रहे हैं, डॉक्टर नौहेरा शेख को भी कर रहे हैं, तो आप करना क्या चाहते हैं? क्या पूरी प्रॉपर्टियों पे आपकी नज़र है? आप वेट एंड वॉच कर रहे हैं कि बस सब खराब हो और कब प्रॉपर्टियाँ नीलाम हो और आप ख़रीद लो। आपके MIM पार्टी का तो यही बात रहती है ना हमेशा, ये प्रॉपर्टी, ये लैंड के ऊपर से ही सब आप लोगों का सब चलता है, सब मालूम है, पूरी दुनिया जानती है। आज तो पंद्रह से बीस लाख मुसलमान जान चुके हैं कि आप लोग क्या हो। इतना रिस्पेक्ट से हम लोग ने आपको सवाल पूछे थे, जवाब मांगे थे, लेकिन कोई सामने नहीं आया।
उसके साथ साथ अभी हमारे सामने एक मैडम आए हैं, YASMEEN MUNSHI ARODA मैडम, जो वाराणसी से खड़े होने की बात सामने आई। तो मैं वो मैडम से बात करना चाहती हूँ, मुखातिब हूँ। आज का मेरा मेन वीडियो बनाने का मकसद तो इन्हीं की तरफ है, क्योंकि ये पार्टी ने तो हमको दे दी, दिखा दी, जवाब भी नहीं दे रही है, न सामने आ रही है, न कुछ मदद कर रही है। हो, उनकी पर्सनल दुश्मनी होगी तो वो उन तक रहना चाहिए। आज आप मुसलमानों के रहबर बनने वाले पंद्रह से बीस लाख मुसलमानों से दुश्मनी निकाल रहे हैं, तो उनको तो हमने ख़त्म समझ गए। अभी हमको आगे क्या करना है वो सबको मालूम है, हर स्टेट के लोगों को पता है क्या अभी ये क्या हो, क्या करना है इनको, किस तरीके का वोट देना है, किसको वोट देना है। तो ये मैडम YASMEEN MUNSHI ARODA अपने आप को सोशल वर्कर बताते हैं और आके मैं बहुत सारे उनको वीडियोस देखती थी, उसमें माशाल्लाह हमको भी ऐसा लगता नहीं कोई तो भी हमारे है, तो कहाँ है आज? आज ये मुंबई में हमारे सामने साथ देने की बजाय वाराणसी से खड़े हो रहे, तो आप क्या किस चीज़ के सोशल वर्कर है और आप किस चीज़ पे खड़े होने की कोशिश कर रहे हैं? आप आइए, अगर सामने कुछ आपको अच्छा ही काम करना है तो आप क्यों नज़रअंदाज कर रहे हैं ये सब चीज़ों को जो चल रही है सामने? हमारी मदद कीजिए, हम भी आपका सपोर्ट करेंगे इंशाल्लाह। पंद्रह से बीस लाख मुसलमान है, उसके वोट के हिसाब से आपको बहुत कुछ अच्छा फ़ायदा हो सकता है, लेकिन आप लोग को ये करना ही नहीं है ना। आप लोग तो सिर्फ ढोंग करते हैं, मुसलमान होके हिंदुस्तान की बेटी अपने आप को बोलते हैं, तो ये कहाँ है वो हिंदुस्तान की बेटी जो हिंदुस्तान में पंद्रह से बीस लाख परेशान हाल है, उसका नज़रअंदाज करके एक वाराणसी से खड़े होने की बात कर रहे हैं। तो हमें आज क्वेश्चन उनसे है, जैसा हमने वो पिछले वीडियोस में शेर हिंदुस्तान बोलने वाले दो भाइयों से सवाल पूछे थे, एक बहन के ज़रिए नाते, लेकिन वो भाइयों के तो सामने कुछ भी नहीं आया, ना वो कुछ सामने आके जवाब दे रहे, अपने आप को बेगुनाह साबित कर रहे, ना कुछ खामोश इख्तियार करे, तो उसका जवाब तो इलेक्शन में मिलना ही है इंशाल्लाह। तो मैं ये बहन जो हिंदुस्तान की बेटी अपने आप को बोलती हूँ, उनको बोलती हूँ कि आप आगे आइए और जवाब दीजिए, हमें जवाब चाहिए कि आप किस बेस पे ये बातें करते हैं। अगर आप हैं तो सामने आइए, नहीं तो वरना साबित कर दीजिए कि नहीं बस हम सिर्फ नाम मुसलमान का लेके हम मुसलमानों को वो कर रहे हैं, जैसा ये MIM पार्टी कर रही है। कुछ तो कीजिए, ज़रा तो सामने आइए। यहाँ पर इतने लोग परेशान हैं, उसको नज़रअंदाज कर रहे हैं आप, और फिर इलेक्शन में खड़े हो रहे, ये कर रहे, वो कर रहे, अरे क्या है ये बेशर्मी की हद पार कर रहे हैं आप लोग मुसलमान होके। तो नाम हटा दीजिए आप लोग अपना कि नहीं भाई हमको क्या करना है। ज़रा ज़रा तो देखिए आप, लाखों लोग आज परेशान हैं, लाखों लोग अब गुहार लगा रहे, कोई तो भी हमारी मदद करना चाहिए, कोई तो भी सामने आना चाहिए बोल के, लेकिन सब खामोश है। किस बात के आप मुझसे बहन है ना आप, तो आइए हम सब मिलके आपको भी सपोर्ट करेंगे, हम बहनें सब मिलकर देखेंगे आप सबको, और हमको हमारी आपा को बाहर निकालने में मदद कीजिए, सामने आइए। अगर आप सच्ची है तो सामने आएंगे और हमें जवाब देंगे, नहीं तो हम ये जो MIM के लोगों को से गुहार किए वही समझ लेंगे कि आप भी उसी में से है।
मैं गुजारिश करती हूँ, जो भी है आप खुल के बताइए क्या है आपका इरादा, क्या है आपका मनसा, सामने आइए और हमें जवाब चाहिए। अब हम चुप नहीं रहने वाले हैं। जब उनसे हम सवाल कर सकते हैं तो आपसे भी हमारा सवाल करने का हक बनता है। मैं तमाम मेरे हीरा ग्रुप के मेंबर से गुजारिश करती हूँ कि कोई बात की टेंशन न ले, ये सब कुछ भी बोलता है उसकी बातों में ना आइए। ये कंप्लेनर बहुत परेशान कर रहा है, इसलिए अभी भागने के चक्कर में, इसलिए एक दिन में दो दो वीडियो बना के लोगों को पैनिक करने की कोशिश कर रहा है। तो एफआईआर करने का तो सोचिए ही नहीं, इंशाल्लाह सब सही हो जाएगा। हमारी डॉक्टर आपन नौहेरा शेख ने भी वादा किए हैं कि जो भी कंप्लेन नहीं किए, सब्र किए, उसको सबसे पहले इंशाल्लाह अमाउंट दे दूँगी। हमारी लीगल टीम भी अच्छा काम कर रही है और बहुत जल्दी इंशाल्लाह सारे मसले मसाइल दूर हो जाएंगे और हमारी आपा हमारे बीच होगी। ये शैतान को क्या पता इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, ज़बान क्या है, अल्लाह पे भरोसा क्या है। बस चार दीवारी में दे के जब सबको बस के टारगेट बैठे बैठे कर, अब तो हम तो उसके बारे में आज के बाद बोलेंगे भी नहीं, वो उसकी कोई औकात ही नहीं है, हमको तो अब समझ में आ गया है, क्योंकि उसको जवाब देना कोई बेवकूफ़ी है। इसके लिए मेरी गुजारिश है सबसे इत्मीनान रखें, सब्र करिए, इंशाल्लाह बहुत जल्दी सब सही हो जाएगा। और ऐसे शैतानों की वीडियो को देखे भी नहीं और उनकी बातों में पैनिक ना हो, सब सही चल रहा है इंशाल्लाह और आगे भी इंशाल्लाह सही हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।